रानी दूर्गाबती मेट्कल कॉलेज पांदा की डॉक्टर डॉक्टर नीलम सिंग ने एक बार फिर समाज के प्रती अपनी समर्पन भाउना का बेतरी नमूना पेश किया है आपको पता दे के डॉक्टर नीलम सिंग ने अपने पुत्र के छटमे जन्म दिवस के उपलक्ष में मेट्कल कॉलेज में एक रक्तदान शिविर का आयुजन किया जिसमें नीलम सिंग ने स्वेम भी रक्तदान किया और अपने सहयोगियों से भी रक्तदान कराया ये रक्तदान शिविर मेटकल कॉलेज के बलेड बैंक में शनीवार को आयुज़त किया गिया इस रक्तदान शिविर का मेटकल कॉलेज के प्रचार डॉक्टर मुकेश कुमार यादो ने फीता काट का सुभारम किया इसके बाद डॉक्टर नीलम सिंग ने रक्तदान किया इसके अलावा लगबग आधा दलजन से ज़्यादा लोगों ने रक्तदान करके समाज को एक बेहतरीन मिसाल पेश किये डॉक्टर मुक्रेश कुमार और डॉक्टर नीलम सिंग ने समाज के लोगों से भी अपील किये कि अपनी खुशियों के साथ साथ उन मरीजनों का भी धियान रखा जाए जो रख्त की कमी से जूज रहे हैं और कईयों की तो खून की कमी के चलते मौत भी हो जाती है जी मेरा नाम डॉक्टर नीलम सिंग है मैं मेडिकल कॉलेज बांदा में सीनियर रेजिडेंट के पत पर ऑप्स और गाईनी डिपार्टमेंट में कारे रत हूं जी जैसे कि कहते हैं रख्तदान महादान होता है तो आठ तारिक सोमवार के दिन मेरे चोटे बच्चे आयान सिंग का बर्थडे है तो उसी के उपलक्ष में मैं हर साल ब्लड डोनेट करती हूं तो इस साल मैंने सोचा एक ब्लड कैम्प आयोजित किया जाए जिससे ज्यादा से ज्यादा मरीजों का और जिनको नीड होती है और जिनके पास डोनेट करने वाले लोग एनीमिया की वज़ह से या किसी भी एमर्जिंसी की वज़ह से ब्लड नहीं दे पाते हैं उनकी जान दॉक्टर प्रदीब सिंग ने खुद ने आज ब्लड डोनेट किया है और मैं हर साल अपने बच्चे के जन्म दिन पर ब्लड डोनेट करती हूँ और सबसे मैं ये आगरह भी करती हूँ कि आपके जिन्दगी में जो कुछ भी कभी अनमोल छड़ आते हैं जिसको आप लोगों की दुआएं हमारे और हमारे बच्चों को भी लगें क्या नम है अप्टर मेरा नाम श्रिवानी साहु है जिवानी जी क्या करती है अप मैं स्टुडेंट हूँ मेरा मेसी है इस एर आज आप लोगों ने मेट्टर कोलेज में आकर रख्तान किया है किस उपलक्षम आज हमारे डॉक्टर नीलम माम के बेटे का जनम दिवस है उसके उपलक्षमे माम ने ब्लड डोनेशन का कैम्प और और हम लोगो जब इसके बारे इंफॉर्मेशन मिली तो मैं और मेरे फ्रेंड्स यहां पर ब्लड डोनेट करने हैं क्योंकि यह बहुत ही क debates कि अज मेरे भाई का जनम दिवस है मैं उस उपलक्ष में आज ब्लड डोनेट की हूँ और मैं चाहते हैं फब लोग आफ ही ब्लड डोनेट करें जैसे मैंने किया है अब ब्लड डोनेट करने के बाद किसी दरह की कोई कंजोरी आप अज आपने करने की कि लिए आप मेरा के लिए यही कहना चाहते हूं कि जैसे आज मैंने किया है वैसा सब लोग करें क्या आप दिक्रिया देना कहें कि सारे बांदा के जो निवासी है और हमारा स्टाप है वह आपके चैनल के तुरू यह मैसेज देना चाहते हैं कि सभी को डाक्टर नीलम और डाक्टर प्रदीप से इंस्पायर होना चाहिए और जब भी कोई इस तरह का आता है जैसे इनके बेटे का बड़त दे है तो यह हर साल इस तरह का करते हैं कि उस दिन कोई ना कोई अच्छा काम करते हैं खासकर यह ब्लड डोनेशन इसे अच्छा कोई काम नहीं हो सकता है कि जिससे कई जाने बचाई जा सकती हैं क्योंकि हमारे अश्पताल में जो मरी जाते हैं जादतर अनीमिया से ग्रसित होते हैं, उनका आपरेशन होना होता है, कभी बच्चे की दिक्कत होती है, डिलेवरी होनी है, और वो पूरी परिवार ही देने वाला होता है, लेकिन सब एनिमेक होते हैं, खून की कमी होती है, तो बलड दे नहीं सकते हैं, और हम ले भी नहीं सकते हैं, नीमों के और जो लोग ब्लड डोनेट करते हैं उनको भी बहुत फायदा होता है यह मेरा अपना परसनल एक्सपीरेंस है कई बीमारियों से भी बचाव मिलता है इससे ब्लड पेशर में भी हेल्प होती है एक होता है आयरेन बढ़ जाता सरीर में कभी उससे भी हेल्प मिलती है वो दू दूसरे की जान तो बचाई रहें पर आपको अपना भी स्वस्त लाव जो है वो मिलता है तो इस तरह के आयोजन हम लोग करते रहते हैं और इसमें हमारे जो लाइफ सेवर्स वाले सल्मान कंपनी जो है पूरी यह बहुत तन मन धन से यह लोग लगे रहते हैं जब भी बहुत भी जब धनन जब नब rzyुब इसर्गल प्र kr kab erosion थेब में जब जबाड को जब हो हुआ है जब ऑग जयोंضे हैं जब जम फोगे से लागे हैं है है रहते हैंडलोह सब कहते हैं फ्ह